अभी गर्मिया खतम नहीं हुए चल रही है तो रायता बहुत ही अच्छा है सहत के लिए तो आज हम बनाएंगे खीरे का रायता खीरे की तासिर ठंडी होती है तो गर्मियों में तो खीरा खाना ही चाहिए तो चलो आज बनाते हैं फटा-फट से खीरे का रायता वो भी बहुत ही तेस्टी तो खीरे को पहले मैंने ग्रेड कर लिया है और उसको मैंने ले लिया है एक बोल में और अब इसको और ठंडा बनाने के लिए हम उसमें डालेंगे फुदीना क्योंकि फुदीने की तासिर भी ठंडी होती है तो फुदीने को एक दमबारी चौप कर लेना है और उसको भी खीरे में डाल देना है और अब हम लेंगे दही दही मैंने यहाँ पर अमुल का लिया है क्योंकि बहुत खटा नहीं होता है मिडियम खटा होता है तो वो मुझे बहुत पसंद है तो आप घर का भी जमा ले सकते हो लेकिन वो मुझे साधा पसंद है राइते में थोड़ी सी मिठास हो तो राइते का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है तो हम यहाँ पर चीनी नहीं यूज करेंगे हम यहाँ पर यूज करेंगे कंडेंस मिल्क और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये हमारा राइता एकदम रेडी है उसको एक बोल में सर्व कर देंगे और उपर से गान रिशिंग के लिए मैं रखोंगी एक फुदिने का पत्ता और ये हमारा राइता बिल्कुर रेडी है तो रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा ओके बाई